दोस्तों element three D एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में जितना जानोगे उतना कम है, और ऐसा ही एक छोटा सा लेकिन बहुत ही powerful engine element three D के अंदर है जो आप लोग शायद ही एक्सप्लोर किए हो। यूट्यूब ढूंढ लो, नहीं मिलेगा। तो hey guys, what's up, my name is Rajat, welcome back to my channel V F X world once again. आज के वीडियो में आप सीखोगे मेरे साथ element three D का वो बेहतरीन फीचर। तो let's get started.
It's not a game, it's a rich thing.
Okay guys, welcome back to my channel. तो जो फीचर के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं और सीखने वाले हैं उसका नाम है एस एस एस, मतलब सब सरफेस स्कैटरिंग। जी हाँ, ये सब सरफेस स्कैटरिंग बेसिकली वो ऐसा चीज है जो तभी क्रिएट होता है जब बैकग्राउंड से कोई हार्ड सरफेस लाइट अपने ह्यूमन बॉडी या फिर वैक्स मॉडल या फिर कोई भी जो सेमी ट्रांसपेरेंट मटेरियल से बना हुआ है उसके ऊपर जब गिरता है, तब उसके अंदर से जब लाइट पास होता है तब क्रिएट होता है सब सरफेस स्कैटरिंग इफेक्ट। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, वीडियो पसंद कर रहे हो तो डेफिनेटली वीडियो को अभी कभी लाइक कमेंट शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं। ऐसी धमाकेदार वीडियोस मैं हर हफ्ते लेके आता रहता हूं। Okay guys, so let's jump into After Effects और सीखते हैं कि कैसे क्रिएट करेंगे S S S effect. So basically कुछ सेटिंग्स तो आप सभी को पता है कि एक लेना है न्यू कंपोजिशन, वहां पे क्रिएट करना है एक न्यू सॉलिड लेयर, उसके अंदर element three D जो इफेक्ट है उसको डालना है। तो सीधा चलते हैं element three D के सीन सेटअप के अंदर। आप यहाँ पे कोई भी मॉडल ले सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पे एक छोटा सा हाथ का मॉडल लिया हूं और हर एक मॉडल के अंदर आपको मिलेगा बाय डिफॉल्ट मटेरियल, बट आप कोई भी मटेरियल बाहर से भी इंपोर्ट कर सकते हो और हर एक मटेरियल के अंदर आपको S S S effect by default मिलेगा। तो इसको एनेबल करने का बेसिक सा फंडा ये है, element three D का जो राइट वाला पैनल है, जो कंट्रोल पैनल है element three D scene setup के अंदर, वहां पे मटेरियल को सिलेक्ट करो, नीचे जाओगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा एस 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 लिख के, वहां पे जाके सिंपल वो एस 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 को कर देना है चेक बॉक्स ऑन। तो जैसे ही आप इसको ऑन कर दोगे एस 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 इफेक्ट हो जाएगा एनेबल। इसके बाद आता है थोड़ा बहुत सेटिंग्स के अंदर हम चाहेंगे इंटेंसिटी। इंटेंसिटी बेसिकली आप वन से लेके दस तक, like one to ten increase कर सकते हो, लेकिन मेरा मानना यह है वन से लेके टू के अंदर ही उसको रखा करो, ज्यादा हो जाएगा। इसके बाकी का जो सेटिंग्स है बाय डिफॉल्ट वैसे ही रखो। और रही बात कलर का, अगर आपको लगता है कि कलर आप चेंज करना चाहते हो तो डेफिनेटली चेंज करो, otherwise keep it like that. Then इसके बाद ओके पे क्लिक करो और सीधा आ जाओ after effects विंडो पे। यहाँ पे पहले तो आपको क्रिएट करना पड़ेगा एक camera to see this completely in three D space. अब एस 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 इफेक्ट को देखने के लिए आपको मेक श्योर दो सेटिंग्स को करना पड़ेगा इनेबल। तो कैमरा लेने के बाद आपको क्रिएट करना पड़ेगा एक लाइट। मैं यहाँ पे स्पॉटलाइट यूज कर रहा हूं ताकि वहां पे एक फॉल ऑफ वाला इफेक्ट क्रिएट हो, ताकि हम वहां पे फेदर जो है वो कंट्रोल कर पाए। And guys make sure light का जो पोजीशन होगा हमेशा आपके मॉडल के बैकग्राउंड पे होगा, क्योंकि ये बैकग्राउंड से ही मॉडल पे हिट करता है, तब जाके आपको S S effect side से देखने को मिलेगा। तो जैसे आपका लाइट सेटअप हो जाता है, मेक श्योर आपका जो लाइट का कास्ट शेडो है वो ऑन होना चाहिए, अदरवाइज आपको इफेक्ट नहीं दिखेगा। इसके बाद आओ element three D का कंट्रोल पैनल पे, वहां पे जाके आपको एक और S S S effect settings मिलेगा, बट उसके ऊपर पहले तो आपको जाना पड़ेगा शेडो इफेक्ट्स पे।
शैडो पे जाके आपको शैडो जो है वो कर देना पड़ेगा चेक ऑन, एंड आप चाहो तो उसको रे ट्रेस मोड पे भी कर सकते हो अगर आपका सिस्टम अच्छा खासा सपोर्ट करता है तो। Then next option is all about ambient occlusion, आप उसको भी चेंज कर सकते हो, रे ट्रेस कर सकते हो, it's completely up to you. Now coming to the next S S S part settings, जहां पे आप कस्टम इसको और भी इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो, बट ऑलरेडी आपको स्क्रीन पे एस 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 इफेक्ट दिख रहा है, I am pretty sure about that. And अगर आप नोटिस करोगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत नॉइस देखने को मिलेगा, तो मेक श्योर जो सब सरफेस स्कैटरिंग का जो सैंपल्स है वो बाय डिफॉल्ट रहता है एट, मैं उसको कर देता हूं थर्टी टू। और इसके बाद आप कर सकते हो थोड़ा बहुत colour correction, C C, depth of field, camera movement वगैरह वगैरह। और इसी के साथ आप क्रिएट कर सकते हो with the help of S S S effect, मतलब सब सरफेस स्कैटरिंग को यूज करके so many realistic renders inside of Element three D. तो I hope guys आपको वीडियो समझ में आया, पसंद आया, और अगर पसंद आया तो डेफिनेटली चैनल को लाइक कमेंट शेयर करके सब्सक्राइब करके जरूर जाना। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में ऐसे धमाकेदार कंटेंट को लेके, तब तक के लिए मैं रजत साइनिंग ऑफ।